Hello Dosto, कैसे हैं आप सब। मैं आज आपके लिए एक न्यू वीडियो लेके आया हूं जिसमें हम बात करेंगे iOS 14.2 के लेटेस्ट फीचर के बारे में जो रिसेंटली अभी मार्केट में लॉन्च हुआ। तो चलो स्टार्ट करते हैं और आपको मैं बताता हूँ मस्त वाले iOS 14.2 के फीचर। सो पहला फीचर जो मुझे बहुत इसमें इंटरेस्टिंग लगा 14.2 में, सो हम पहले इस, इसमें जाएंगे, सेटिंग में जाओ। सेटिंग में जाके स्क्रॉल स्क्रॉल करते हुए आप प्राइवेसी में जाके जाओ, उसमें आप देखोगे एक नया फीचर है यहाँ पे ट्रैकिंग। ये iOS 14.14 और 14.2 में ही आया, इससे पहले ये फीचर आईफोन ने हमें, एप्पल ने हमें नहीं दिया था। तो इस फीचर में आप क्या कर सकते हो, जैसे हम बहुत सारी ऐप्स अपने आईफोन अपने फ़ोन्स में, आईफोन्स में इंस्टॉल करते हैं, तो इस ऐप के थ्रू, इस ट्रैकिंग के थ्रू क्या होगा कि आप कोई भी जो ऐप है उसको आपको आपसे परमिशन लेनी पड़ेगी कि वो आपको ट्रैक करे या ना करे। सो इसलिए आपको ये ये मस्ट है, इसको आप ऑन, जो ये ऑप्शन है इसको आपको ऑन रखना पड़ेगा। सो कि आपको कोई भी जो अनवांटेड ऐप्स है या आपकी जो जो हम आ, आपके फ़ोन में ऐप है उसको वो आप ट्रैक ना करें। सो ये एक बहुत ही अच्छा एक फीचर मुझे लगा इसमें। उसके बाद हम इसी में स्क्रॉल करेंगे नीचे प्राइवेसी में एंड then photo में जाएंगे और फ़ोटो में फ़ोटो में ये देखिए ये ऐप्स यहाँ पे मेरे इसमें आ रहे हैं। आपके हो सकता है ज़्यादा ऐप्स हों इसमें या कम हो। तो इसका मेन वो है जो अभी आईफोन इसमें iOS 14.2 में जो ये फीचर आया, इसमें क्या है कि आपको जैसे ये गूगल मैप्स है आपका, इसमें आप ये देखिए यहाँ पे थ्री ऑप्शंस आ रहे हैं आपको कि आपने अपने फ़ोटो शेयर करने हैं गूगल मैप के साथ, ऑल फ़ोटो शेयर करने हैं, सिलेक्टेड फ़ोटो करने हैं या नहीं करने हैं। सो गूगल मैप को हमारे फ़ोटोज़ की ज़रूरत नहीं है तो आप इसको नन कर सकते हैं और, और आपके ऊपर डिपेंड करता है। उसके बाद आपका ये ये वाला ऐप है, तो इसमें मुझे नहीं शेयर करना इसके साथ because एक ड्राइविंग ड्राइविंग ऐप है तो इसका नन है। तो जैसे वैसे ही एक नीचे लिंक्डइन में, तो हम लिंक्डइन में क्यों उसको वो करें, शेयर करें। सो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे इसको यूज़ करना चाहते हैं। आप शेयर करना चाहते हैं एज you wish आप कर सकते हो, अगर आप नहीं करना चाहते हो आप मत करिए। उसके बाद आपके पास आता है लोकल, यहीं पे जाके आप यहीं पे जाओ आ, नीचे और यहाँ पे स्क्रॉल करके आप सेटिंग में जाइए। उसके बाद आप यहाँ पे लोकल नेटवर्क होगा, लोकल नेटवर्क में जाइए।
सो, ये आपका लोकल नेटवर्क है यहाँ पे। सो, यहाँ पे आपके पास, मेरे पास यहाँ पे सिर्फ यूट्यूब आ रहा है, आपके पास हो सकता है ज़-, ज़्यादा ऐप्स यहाँ पे शो हो, तो आप उसके अकॉर्डिंग इसको कर सकते हैं। इसमें आपके ऊपर डिपेंड करता है कि किस ऐप को आप पिक चूज़ करोगे और किस ऐप को आप एक्सेस देना चाहते हो, किस को नहीं देना चाहते हो। अगर आप, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और जो भी अगर आप इसको ऑन करोगे या कोई और ऐप होगी तो उसको आप एक्सेस नहीं कर पाओगे अगर आप उसको ऑफ, ऑफ कर दोगे। सो ये लोकल नेटवर्क का ये फीचर एक बहुत अच्छा है। उसके बाद आप बाहर आइए और उसके उसमें, अ, सेटिंग्स में देन आप म्यूज़िक, म्यूज़िक में हम जाएंगे। ये आपका म्यूज़िक का फीचर है यहाँ पे, इसको देखिए। यहाँ पे ये, ये जो एक नया मोशन यहाँ पे आया है, ये ऑप्शन ये पहले नहीं था, ये iOS 14 और 14.2 में आया है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ, यहाँ पे तीन ऑप्शंस आ रही हैं, ऑन, वाईफाई ओनली और ऑफ। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने इसको ऑन रखना है या वाईफाई ओनली करना है या ऑफ रखना, ऑफ रखना है। सो मैं तो इसको ऑफ रखूँगा क्योंकि जब भी हम म्यूजिक सुनते हैं या सॉन्ग सुनते हैं कुछ भी, तो हम फ़ोन को जेब में अपने, अ, डाल लेते हैं। तो इसका मेन मकस-, इसका मेन, अ, जो एक, अ, मकसद है वो है कि जो आपका कवर आर्ट आता है, जो आपको जब सॉन्ग सुनते हैं तो कवर आर्ट आता है, किसी की पिक्चर आती है, किसी हीरो की पिक्चर आती है, हीरोइन की आती है, या जो सिंगर है उसकी पिक्चर आती है। सो उसमें उसको वो एक, एक मॉडिफाई कर देगा, उसको एनिमेटेड बना देगा। सो हमें जब हम सॉन्ग सुन रहे हैं तो हम, हमें उसकी ज़रूरत नहीं है कि हम, आ, उसको उस, आ, कवर आर्ट को देखें या, आ, उसको वो करें। तो इससे क्या होगा कि आपको एक, आ, बेनिफिट ये होगा कि आपकी बैटरी सेव होगी इससे। सो आप इस, ये भी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको, आ, ऑन करना है कि ऑफ करना है। उसके बाद हम जाएंगे एक्सेसिबिलिटी में। एक्सेसिबिलिटी में आपका यहाँ पे हम जाएंगे और सीरी में जाएंगे यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सीरी, यहाँ पे ये जो ये न्यू ऑप्शन आई है शो ऐप्स बिहाइंड सीरी। सो इसका, इसका, इसका मतलब है कि अभी ये ऑन है, तो आप अगर प्रेस करोगे सीरी यहाँ पे, तो सीरी यहाँ पे आपका देखिए ये ऑन हो गया और आपकी ऐप्स दिख रही हैं, राइट। सो अगर आप इसको ऑफ कर दोगे सो अब अगर आप वो करोगे, सीरी ऑन करोगे तो सीरी ऑन हो जाएगा, लेकिन ये पीछे जो आपको बैकग्राउंड है ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए इसलिए आपको ये जो ऑप्शन है इसको आपको ऑन रखना है। सो एक फीचर ये है आपका। उसके बाद हम एक और फीचर इसमें जो नया आया है वो हम यहाँ पे आप देख सकते हैं। होम स्क्रीन में जाइए आप, ये आपका यहाँ पे होम स्क्रीन में आपको ये ऑप्शन दिख रही है, थ्री ऑप्शन दिख रही है यहाँ पे, add to home screen, add library only and show in app library. So इसका मतलब क्या है कि जैसे आप ऐड टू होम स्क्रीन, अगर आप कोई भी ऐप इंस्टॉल करते हो अपने फ़ोन में तो आप उसको चाहते हो कि वो आपके होम स्क्रीन पे दिखे, तब आप ये ऑप्शन को टिक कर सकते हैं। अगर आप चाहते हो कि आपकी वो जो ऐप है वो लाइब्रेरी में दिखे ना कि आपकी होम स्क्रीन पे, तो आप इस इस ऑप्शन को टिक कर सकते हो। और इसके बाद जो भी आपका, जैसे आपका ये अभी है तो मैं तो होम स्क्रीन पे ही चाहता हूँ कि मुझे होम स्क्रीन पे दिखे। या आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन से उसको लाइब्रेरी में देखना चाहते हो या उसमें। जो ये ऑप्शन है इसमें इसका, इसको अगर ऑन करो रखोगे आप तो इससे क्या होगा, जैसे आपका लाइब्रेरी, लाइब्रेरी में आप जाओगे जो यहाँ पे है, तो इसमें जो भी नोटिफिकेशन होगी, जैसे मैसेज हैं आपके, आ, जैसे मेरे ये मैसेज हैं यहाँ पे जितनी भी नोटिफिकेशन है मुझे यहाँ पे दिख रही है, राइट। जैसे आ, ये यूट्यूब की नोटिफिकेशन है, अगर मैं इसको ऑफ कर देता हूँ, राइट, लेट्स इसको ऑफ कर देता हूँ यहाँ से, तो मुझे जो भी नोटिफिकेशन है वो मुझे यहाँ लाइब्रेरी में नहीं दिखेंगी। आप ये देख सकते हैं यूट्यूब वाली यहाँ से हट गई, सारी हट गई, नहीं। सो ये, ये भी एक बहुत ही अच्छा फीचर है, बहुत ही यूनिक फीचर है। आप इसको ऑन रखिए, आपको अच्छा लगेगा। सो उसके बाद एक, एक और इसमें एक अच्छा फीचर एप्पल ने दिया है आपको, जैसे हेडफोन सेफ्टी। सो इसमें क्या है, आप आ, हम लोग आज के टाइम में बहुत सारे बहुत सॉन्ग सुनते हैं, सब आ, कान पे अपने हेडफोन लगा के बस में, घर में, ऑफिस में चल रहे होते हैं। तो हम बट और हम ये अपने आ, जो कान कानों का ध्यान नहीं रखते, हम जो वॉल्यूम होती है उसके बहुत अब उसको हंड्रेड हंड्रेड तक लेके चल चल रहे होते हैं और बाहर का जो नॉइस है उसको हम सुनते नहीं है, कुछ भी है उसको नहीं सुन रहे होते। तो इससे क्या होगा कि अगर आप इसको ऑन रखोगे तो आपका जैसे ही आप वॉल्यूम हाई करोगे तो ये आपको यहाँ पे वार्न, एक वार्निंग आ जाएगी। तो ये आपको उससे क्या होगा, ये आपका साउंड रिड्यूस कर देगा, जो उसका ये 95 डेसिमल है उसको उसको कम कर देगा, या आपको जितने उस पर चाहिए आप उस, उस पर कर सकते हैं इसको। तो ये आपको ऑन रखना है इसको, ये बहुत ही एक अच्छा फीचर है। और इसमें जो एक और अच्छी बात जो आईफोन में iOS 14.2 में एप्पल ने हमें दी है, ये आपका ये लाइब्रेरी, ये आपका लाइब्रेरी ये वाला, ये ये पार्ट मुझे बहुत अच्छा लगा इस iOS 14.2 में और 14 में कि आपको इसमें क्विक एक्सेस दिया हुआ है। आप चाहो आप किसी भी ऐप को एकदम ओपन कर सकते हैं, आपने कहीं कुछ भी करना है, आप आपने कोई भी ऐप ओपन करना है तो आप यहाँ क्लिक करिए, ये आप एकदम इसको ओपन कर सकते हो। सो ये बहुत ही अच्छा एक ऐप एक इसमें वो दिया है हमें। आप अगर इस, इस क्रिएटिविटी में अगर बहुत सारे वो हैं आपकी ओपन करना चाहो तो सबको ओपन कर सकते हो एक बारी में। तो ये एक बहुत ही अच्छा एक वो दिया है। और जो इधर इसमें अगर आप यहाँ सेटिंग में हम जाएंगे तो यहाँ पे वाईफाई में आपको एक नया फीचर मिला है। यहाँ पे अगर आप आई पे क्लिक करोगे तो आप ये देख सकते हो, यहाँ पे इसमें वाईफाई एड्रेस आपको बताया हुआ है, प्राइवेट एड्रेस। सो आपको इस, इस ऑप्शन को ऑन रखना है यहाँ पे। सो इससे क्या होगा कि आप हम जैसे हम आजकल मॉल्स में जाते हैं या कहीं बाहर का ओपन वाईफाई नेटवर्क यूज़ करते हैं, तो इससे क्या होगा कि जो हमारी जो हमारा आईपी एड्रेस होता है या वाईफाई जो एड्रेस है यहाँ पे जो शो हो रहा है वो चेंज होता, ऑटोमेटिक चेंज होता रहेगा। सो या ये बहुत ही अच्छी एक ऑप्शन दिया है आईफोन ने, एप्पल एप्पल ने हमें, तो हम इसको यूज़ कर सकते हैं। एंड उसके बाद आप एक और इसमें बहुत अच्छा एक फीचर आईफोन ने हमें दिया है कि जैसे पहले क्या होता था कि आपका जो सफारी है हम इसको यूज़ कर सकते हैं और आपकी जो ये ईमेल है इस सिर्फ ये हमें बाय डिफ़ॉल्ट यूज़ करनी होती थी, लेकिन अब iOS 14, 14 and 14.2 में आ, हमें ये फीचर मिल गया है कि आप इस इस सफारी और जो ये ईमेल है, ब्राउज़र इस ऐप है, इसको भी आप चेंज कर सकते हो, बाय आप कोई और यूज़ कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि आप इसको डिफ़ॉल्ट यूज़ कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे क्रोम है, यहाँ पे आप आप चाहो, देखिए यहाँ पे डिफ़ॉल्ट वो आ रहा है, तो आप इसको चाहो तो आप यहाँ से डिफ़ॉल्ट आप क्रोम कर सकते हो, ऐसा नहीं कि आप सफारी यूज़ करेंगे। सो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप विच को, कोई भी ऐप आप यूज़ कर सकते हो। सो ये जो थे, आई होप कि आपको ये सारे फीचर जो मैंने बताए आपको अच्छे लगे हैं। मुझे तो बहुत अच्छे लगे और मैं यूज़ भी कर रहा हूँ इनको, क्योंकि हम हम सबको जो जो भी न्यू फीचर्स एप्पल में आते हैं, आई iOS में आते हैं, तो हमें यूज़ करने चाहिए उनको, और वो हमारी आईफोन की सिक्योरिटी भी है इसके। तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा, आई होप आपको भी अच्छा लगे। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है सो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.